दोस्तों, अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel play edit solution में। इस चैनल पे मिलता है आपको SOLUTION के साथ साथ विश्वास भी। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आपको वीडियो मिक्सिंग से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम हार्डवेयर से संबंधित हो या फिर सॉफ्टवेयर से संबंधित, आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल करिए और SOLUTION लीजिए बिल्कुल फ्री।
दोस्तों, आप भी अगर video editing का काम स्टार्ट करके ढेर सारा नाम और पैसा कमाना चाहते हैं और इस सोच को लेकर के अगर आप कई सारे चैनल अभी तक देख चुके हैं और इस समय मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो बिल्कुल सही वीडियो को देख रहे हैं और बिल्कुल सही चैनल पे आए हैं। मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियो अपलोड हैं जिसमें मैंने PC बना करके भारत के कोने-कोने में भेजे हैं, लोगों ने बनवा करके मंगवाए हैं। video editing का डेटा मेरे से ले करके उसके साथ ट्रेनिंग की वीडियो में देता हूं, जिसको देख करके बहुत सारे लोग कामयाब एडिटर बन के ढेर सारा नाम और पैसा बहुत कम समय में कमाया है। अगर आप भी video editing में नाम और एक बढ़िया मुकाम बनाना चाहते हैं तो मेरे पास आकर के आप video editing का डेटा लेकर के जा सकते हैं और video editing के लिए मशीन भी बनवा सकते हैं। डेटा आकर के लेके जाने के लिए कंप्लीट एड्रेस आपको मिल जाएगी। आप मुझे व्हाट्सअप करके मेरे से बात कर सकते हैं, या अगर दूर हैं, आने में आपको दिक्कत है, नहीं आना चाहते हैं या आप बिजी पर्सन हैं तो यहाँ से पार्सल से भी मशीन हम बना करके भेजते हैं। भारत में आप कहीं भी होंगे, किसी भी जगह पे रहते होंगे, DTDC courier या ब्लू डॉट कोरियर से आपको, अ, मशीन बना करके यहाँ से भेज दी जाएगी, चली जाती है। और बहुत सारे मशीन मैंने भेजे हैं सैकड़ों की संख्या में, जिसका कि आपको वीडियो यूट्यूब पे देखने के लिए मिल जाएगा पूरे प्रूफ के साथ। चलिए बात करते हैं दोस्तों कि आज जो ये वीडियो शूट की जा रही है ये क्यों की जा रही है। आप में से ही एक शख्स हैं निशांत जी, जो कि नैनीताल के रहने वाले हैं और इन भैया जी को एक बहुत ही शानदार, बहुत ही तगड़ी, बहुत ही पावरफुल एक कंप्यूटर बिल्ड करके मुझे video editing के लिए भेजना है। मशीन बनने वाली है दोस्तों आज कोर आई सेवन, बहुत ही शानदार मशीन, ट्वेल्थ जनरेशन में, बत्तीस जी बी रैम, दो सौ पचास G B S S D, two T B hard drive के साथ छः सौ पचास वाट की सप्लाई लगा करके इस मशीन को बनाने वाले हैं। और आज के इस मशीन में क्योंकि उनको गेमिंग भी करना है और कई सारे अदर सॉफ्टवेयर पे उनको काम करना है, तो उनको ग्राफिक कार्ड की भी ज़रूरत है। तो आज एक बहुत ही पावरफुल ग्राफिक कार्ड लगा रहे हैं जो कि छः जी बी का है। पूरी जानकारी हम इस वीडियो में आपको देंगे कि कौन-कौन सा पार्ट लगाया जा रहा है, किस ब्रांड का लगाया जा रहा है और किस तरीके से हम उस मशीन को बिल्ड करेंगे। पूरी कंप्लीट नॉलेज हम इस वीडियो में आपको शेयर करेंगे ताकि आपको बहुत सारी ऐसी जानकारी मिल पाए जो अब तक दूसरे किसी चैनल पे नहीं मिल पाई थी। बताना चाहेंगे दोस्तों कि video editing में आप पैसा तभी कमा सकते हैं जब आप नाम कमाएंगे, और नाम कमाने के लिए आपको एक बढ़िया ट्रेनर चाहिए, एक बढ़िया PC चाहिए और एक बढ़िया video editing का डेटा चाहिए, और साथ में एक ऐसा इंसान हमेशा आपके साथ सपोर्ट में होना चाहिए ताकि आप कभी भी काम कर रहे हों तो आपको समय से वो गाइड करें, आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करवाएं, या आप कहीं गलती कर रहे हों तो आपको वो बता सके कि आप यहाँ पे ये गलती कर रहे हैं। अगर ये सारी चीज़ें आपके साथ नहीं हैं तो चाहे आप कितना भी बढ़िया PC बनवा लीजिए कहीं से, या कितना भी बढ़िया आप video editing का डेटा ले लीजिए, अगर आपके साथ एक बढ़िया ट्रेनर नहीं है, आपके साथ एक बढ़िया गाइड करने वाले गुरु नहीं है, तो बड़ा मुश्किल है, आप नाम नहीं बना पाएंगे। और जब नाम नहीं बना पाएंगे तो पैसा तो सवाल ही नहीं बनता कि आप पैसा बना पाएँ। नाम बनाने के लिए ये जो मैंने बताया ये बहुत ज़रूरी है। अब इसमें तय आपको करना है कि आपके लिए सही इंसान कौन है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप मेरे से जुड़ जाइए, ये आपको तय करना है कि आपके लिए सही इंसान कौन है। चलिए बढ़ते हैं आगे और जानकारी ये दे देते हैं कि ये PC जो बन रहा है वो किनका PC है। बगल में आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाई दे रहा होगा, मतलब एक फ़ोटो दिखाई दे रही होगी। ये हमारे निशांत जी हैं, इनका ये PC बनने वाला है। और फोटो के नीचे आपको एक मोबाइल नंबर दिखाई दे रहा होगा, ये भैया जी का मोबाइल नंबर है, इन्हीं को PC बना करके मुझे भेजनी है। आप चाहें तो भाई साहब से बात कर सकते हैं और आप इनसे जानकारी ले सकते हैं कि ये कहाँ के रहने वाले हैं, इनका नाम क्या है, मुझे कैसे जाने और इन्होंने कैसे विश्वास करके मुझे पेमेंट एडवांस डाला। चलिए, नैनीताल के हैं, कंप्लीट एड्रेस मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी आपको एक और स्क्रीनशॉट यहाँ पे दिखाई दे रही होगी, पूरी कंप्लीट इनकी ये स्क्रीनशॉट है, एड्रेस है जो मैंने व्हाट्सएप से क्रॉप करके निकाला हुआ है। जितने भी लोग नैनीताल के इनके आसपास के हैं भैया जी को जानते होंगे, नहीं कुछ तो कम से कम 10 20 50 लोग तो ज़रूर जानते होंगे जो फोटोग्राफर और वीडियोग्राफर हैं। आप इस एड्रेस को बेहतर तरीके से समझ पा रहे होंगे और आप अगर चाहें तो जाकर के इनसे मिल सकते हैं और इनसे बात कर सकते हैं। बढ़ते क्रम में दोस्तों एक तीसरी स्क्रीनशॉट आपको और दिखाई दे रही होगी बगल में, जो कि इनका चालीस हज़ार रुपये मेरे पास एडवांस आया हुआ है, जिसका कि स्क्रीनशॉट आप बगल में देख पा रहे होंगे। और ये मैं इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपके मन में किसी तरीके का कोई भ्रम ना रहे कि सर जी कोई गलत वीडियो बनाते हैं या कोई गलत जानकारी दे करके अपनी प्रमोशन करते हैं या फिर अपना बिजनेस चलाने के चक्कर में सिर्फ है, ऐसा नहीं है। देखिए, रोजी रोटी चलाने के लिए व्यापार की ज़रूरत सबको है, आपको भी है और मुझे भी है। ऐसा नहीं है कि मैं हवा पी करके जीता हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है सर, सबको रोटी की ज़रूरत है। लेकिन कहने का मतलब है कि काम करने का जो तरीका है वो बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए और काम में पारदर्शिता होनी चाहिए, काम बिल्कुल शीशे की तरह साफ होना चाहिए। पूरे ईमानदारी से काम को करना चाहिए, सबको करना चाहिए। मैं करता हूं और मैं आपसे भी गुजारिश करूंगा कि आप जितने भी लोग हैं काम को बिल्कुल साफ सुथरे तरीके से करें, बिल्कुल बेहतर तरीके से काम को करें ताकि कहीं से काम में शिकायत आपको ना मिले। फिलहाल बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। बढ़ते हैं आगे और Core i seven twelfth generation में PC जो बिल्ड कर रहे हैं उसको बिल्ड करते हैं और बिल्ड करने के साथ साथ पूरी जानकारी हम आपको उपलब्ध करवाते हैं कि आज जो पार्ट लग रहे हैं वो पार्ट कौन-कौन से लग रहे हैं और इसकी परफॉर्मेंस क्या आएगी। बताना चाहेंगे दोस्तों कि आज का जो ये मशीन बन रहा है इसमें एक घंटे का रेंडर मात्र छः से सात मिनट के अंदर हो जाएगा और जो पार्ट लग रहे हैं वो सारे लेटेस्ट जनरेशन ट्वेल्थ जनरेशन में सारे पार्ट सेलेक्ट किए गए हैं। मदरबोर्ड काफ़ी बेहतर मदरबोर्ड है, काफ़ी पावरफुल मदरबोर्ड है। तो चलिए PC बिल्ड करते हैं और PC बिल्ड करने के साथ साथ पूरी जानकारी हम आपको उपलब्ध करवाते हैं। दोस्तों ये है आज का हमारा मदरबोर्ड जो कि हम यूज़ करने वाले हैं। मदरबोर्ड काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी बेहतर है। एक बार हम इसे पन्नी से बाहर निकाल लेते हैं तो पूरी जानकारी हम आपको दे देंगे और आपके समझ में आ जाएगा कि मदरबोर्ड कैसा है। यहाँ सील हम एक बार कट कर लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त मदरबोर्ड है दोस्तों। मदरबोर्ड देख करके आपकी तबीयत मस्त हो जाएगी और इसकी बनावट, इसकी जो स्ट्रक्चर है वो काफ़ी पावरफुल है। 19 फेज की इसकी डिजिटल वीआरएम है, चार रैम आप लगा सकते हैं, चार M dot two N V M S S D लगा सकते हैं, ग्राफिक कार्ड आप तीन लगा सकते हैं। हार्ड ड्राइव की बात कर ले दोस्तों तो इसमें छः के छः हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं और यूएसबी इसमें आपको 3.2 का सपोर्ट मिलेगा। कई सारे लेटेस्ट वाले भी और थोड़े से जो 2016-17 में इसके सॉकेट आए थे दोनों सॉकेट आपको देखने को मिलेगा। और चेचिस फैन लगाने के लिए इसमें कई सारे ऑप्शन है, मतलब कि कुल मिला जुला के ये मदरबोर्ड काफ़ी पावरफुल और काफ़ी बेस्ट मदरबोर्ड है। इस मदरबोर्ड की वजन तकरीबन तीन किलो के आसपास होगी। बहुत ही दमदार मदरबोर्ड है और ऑडियो के लिए यहाँ पे अलग से एक ऑडियो एम्पलीफायर सेक्शन बनाया गया है। इसमें क्या है कि ऑडियो आपको बहुत ज़्यादा क्लियर और शार्प सुनाई देगा। और जितने भी लोग इस वीडियो को इस समय देख रहे हैं, मैं आपको पूरी गारंटी से बता सकता हूं कि अगर इस समय एक हज़ार लोग वीडियो को देख रहे हैं तो एक हज़ार लोगों में से शायद ही पचास लोगों के ऐसे मदरबोर्ड लगे होंगे जिसमें ये ऑडियो का सेक्शन होगा, नहीं तो सब लोग नॉर्मली चलाते हैं। मदरबोर्ड का सिलेक्शन हर आदमी नहीं कर पाता क्योंकि video editing के लिए कुछ खास कंपोनेंट्स होते हैं, उसी पे आपको बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। लेकिन बहुत ऐसे लोग हैं जो PC बिल्ड करते हैं, गलती करते हैं। अगर आप रट्टा मार करके मशीन बना रहे हैं कि नहीं ये मदरबोर्ड बढ़िया दिख रहा है या ये मदरबोर्ड हम लगा लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस मिलेगा, या उन्होंने ऐसा लगाया तो हम ये लग... इस तरीके से कभी भी आप मशीन बनाएंगे तो आपको परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलेगी। मशीन के ऊपर कंप्लीट मैंने एक रिसर्च कर रखा हुआ है, मदरबोर्ड के ऊपर, प्रोसेसर के ऊपर, रैम के ऊपर, एसएसडी के ऊपर और पावर सप्लाई के ऊपर, और कंप्लीट मैनुअल बायोस सेटिंग करके उसका कुछ इस तरीके से हम सेटिंग तैयार करते हैं कि वो मशीन बहुत ही शानदार स्पीड देना शुरू कर देती है। एक घंटे का रेंडर इस मशीन के अंदर अधिक से अधिक छः से सात मिनट में हो जाएगी। चलिए बढ़ते हैं आगे और बात कर लेते हैं इसमें आज के लगने वाले प्रोसेसर के ऊपर। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक बार बैक पैनल हम आपको बता दें, क्योंकि बैक पैनल मैं आप लोगों को नहीं बताया। बैक पैनल में कई सारे आपको यूएसबी के ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डिस्प्ले के लिए आपको एचडीएमआई और डीपी पोर्ट का सपोर्ट दिखाई देगा और यहाँ पे टाइप सी प्लस इंटरनेट के लिए आपको 2.5G का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। मदरबोर्ड काफ़ी एडवांस है, काफ़ी सुंदर है, काफ़ी पावरफुल ये मदरबोर्ड है। दोस्तों प्रोसेसर जो आज हम लगा रहे हैं वो लगा रहे हैं बारह सात सौ के और ये सत्रह सौ सॉकेट पे काम करने वाला बहुत ही शानदार, बहुत ही तगड़ा प्रोसेसर है। और आज के तारीख में ट्वेल्थ जनरेशन बारह सात सौ के एडिटिंग के लिए बेस्ट प्रोसेसर है और इसमें हीटिंग की प्रॉब्लम नहीं है। मैनुअल बायोस सेटिंग पे भी बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस निकाल करके देती है और एक नहीं मैंने सैकड़ों मशीन बनाए हैं, आपने वीडियो देखे होंगे और तकरीबन 200 से 250 वीडियो बैक पड़ा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानकारी हम आपको देते हैं कि ये पूरा कंप्लीट सील पैक है और यहाँ पे आपको सील दिखाई दे रही होगी। चलिए आपके सामने हम इसका सील ब्रेक कर लेंगे। बताना चाहेंगे दोस्तों कि जिनका ये मशीन बन रहा है वो भाई साहब यहाँ पे नहीं हैं, ये नैनीताल के रहने वाले हैं, नैनीताल से इन्होंने ऑर्डर किया हुआ है। और मैं कोई भी चीज़ जो भी मैं यहाँ पे पार्ट लगाने वाला हूँ सारा ऑन कैमरा ही सील कटिंग करूँगा ताकि आपकी विश्वास मेरे साथ बनी रहे और आपके मतलब मन में इस तरीके का सवाल ना आए या विचार ना आए कि नहीं क्या पता सर जी पुराना कोई पार्ट लगा देते हो या मतलब आप समझ रहे होंगे, ठीक है ना। चलिए प्रोसेसर में एक बार बाहर निकाल लेते हैं। यह है दोस्तों हमारा आज का प्रोसेसर बारह सात सौ के, बड़े ही सावधानी से हम इसे बाहर निकाल लेंगे। और यह है आज का हमारा प्रोसेसर, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बड़े ही तसल्ली के साथ हम इसे अपने मदरबोर्ड में बिठा लेंगे। ये हमने ड्रॉप कर लिया, ठीक है, आप देख पा रहे होंगे, और बड़े ही सावधानी से हम इसे लॉक कर लेंगे। लग गया हमारा आज का प्रोसेसर। प्रोसेसर के लगने के बाद दोस्तों अब हम बढ़ेंगे रैम की तरफ और रैम लगा रहे हैं आज आठ आठ जीबी की चार स्टिक, बहुत ही शानदार रैम लगा रहे हैं। और रैम आठ आठ जीबी की चार स्टिक लगा करके ये मशीन हम बनाने वाले हैं। टोटल बत्तीस जीबी रैम लगने वाली है। और इस रैम के ऊपर मैनुअल बायो सेटिंग पे बहुत ही शानदार पकड़ है मेरी, बहुत ही गजब की इसकी स्पीड निकल करके आती है। चलिए एक बार रैम हम आपको दिखा देंगे कौन सा रैम लगने वाला है। दोस्तों ये है आज का हमारा रैम, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आठ आठ जीबी की चार स्टिक। चलिए इसे हम अपने मदरबोर्ड में फिट कर लेते हैं, लॉक कर लेंगे हम। रैम हमारा लग गया और मदरबोर्ड अभी से ही काफ़ी खूबसूरत दिखाई दे रही है। बढ़ेंगे आगे और अब हम लगाएंगे इसमें अपना M dot two N V M E S S D high speed वाली। आपके जो मशीन में एस एस डी चल रहे हैं उससे हम बहुत ही अलग एस एस डी लगाते हैं और रैम में कभी भी सिर्फ जी बी देख करके काम नहीं होती, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। अक्सर लोग ये गलती कर देते हैं कि सिर्फ जीबी को ध्यान में रख के काम करते हैं और उसकी फ्रीक्वेंसी को ध्यान में रख के काम करते हैं कि उन्होंने बत्तीस सौ लगाया तो मैं छत्तीस सौ लगा लूँगा तो ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा, उन्होंने छत्तीस सौ लगाई तो हम अड़तालीस सौ लगा लेंगे मेगाहर्ट्ज़ तो ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा, किसी ने अड़तालीस सौ लगा रखा है मुझे बावन सौ मेगाहर्ट्ज़ मिल रहा है हम लगा लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया काम कर जाएगा। मैं गारंटी देता हूँ आप अड़तालीस सौ मेगाहर्ट्ज़ लगा के काम करिए, मैं बत्तीस सौ लगाता हूँ, आपसे अगर मेरी मशीन कम चल जाए ना, मशीन छोड़ दूंगा भाई साहब, एक रुपये नहीं लूँगा, ठीक है। इस चीज़ को समझना सबसे बड़ी ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि कुछ भी उठा करके ठोक देंगे, महंगा से महंगा पार्ट वो चलने, ऐसा बिल्कुल नहीं है सर। बहुत ऐसे लोग हैं भाई साहब जो इस वीडियो को देख रहे होंगे, उनका कोर आई फाइव कोर आई सेवन से ज़्यादा बढ़िया चल रहा है। आपके लैब पे दो मशीन लगा रखे होंगे, बड़ी ध्यान से समझिए, एक कोर आई फाइव एक कोर आई सेवन, और आप दिल पे हाथ रख के बोल दीजिए कि कोर आई सेवन से संतुष्ट नहीं होगा, कोर आई फाइव उससे ज़्यादा बढ़िया चल रहा होगा। सही है ना? होता है ऐसा। ये क्यों होता है? कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन को समझना सबसे बड़ी चीज़ है और लोग नहीं समझ पाते हैं सर। वो अलग बात है कि बनाया और तुक्का लग गई तो चल दिया, वो अलग बात है, लेकिन प्रॉपर उसको समझना ये नहीं हो पाता है। और जो इस चीज़ को समझ लिया है ना, वो जितनी भी मशीनें बनाएंगे सारा बढ़िया चलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और लगाते हैं अपना आज का M dot two N V M E S S D दो सौ पचास जी बी वाली। ये हमारी एस एस डी बहुत ही नाजुक है, इसे हम बाहर निकाल लिए हैं। और ये हमारी प्लेट एक बार इसे हम ओपन कर लेंगे। चलिए बड़े ही तसल्ली, बड़े ही इत्मीनान के साथ हम इसे प्लग कर लेंगे। कर लिया है, इसे हम लॉक कर लेंगे। लॉक करने के लिए दोस्तों यहाँ पे ये एक पन्नी है, ये हम हटा लेंगे। और हटाने के बाद यहाँ पे एक पेच लगनी है, ये हम पेच लगा लेंगे। प्रोसेसर हमने लगा लिया, रैम लगा लिया और यहाँ पे M dot two N V M S S D भी हमने लगा ली, बिल्कुल कंप्लीट है। अब हम इस पर अपना स्टॉक कूलर लगाएंगे, बड़ा वाला सी पी यू कूलर। और सी पी यू कूलर जो आज हम लगा रहे हैं, बहुत ही शानदार सी पी यू कूलर लगा रहे हैं, बहुत ही पावरफुल सी पी यू कूलर लगाने वाले हैं। चलिए बाहर निकालते हैं और दिखाते हैं कि आज का जो सी पी यू कूलर है वो कौन सा लगा रहे हैं। तो दोस्तों ये है आज का हमारा सी पी यू कूलर और ये काफ़ी बढ़िया, काफ़ी शानदार, काफ़ी मजबूत और काफ़ी पावरफुल है। इसकी आर पी एम भी बहुत अच्छी है, फुल आर जी बी है, एक सौ बीस एम एम का बड़ा साइज है। और ये जो इसका बेस है ना, ये पूरी हीटसिंक, ये भी बहुत शानदार है पहले वाले के मुकाबले। कूलिंग बहुत ही शानदार देती है। कोर आई फाइव, कोर आई सेवन के लिए ये एक बहुत ही शानदार सी पी यू कूलर है। चलिए इसे हम बिठा लेते हैं और बिठाने के लिए एक पैकेट मुझे इसके साथ मिला हुआ है, इसमें पूरा कंप्लीट इनका माउंट वगैरह करने का पूरा मटेरियल है। तो चलिए इसे माउंट कर लेते हैं, ओके कर लेते हैं। और ओके करने के बाद एक बार दिखाते हैं कि कंप्लीट मदरबोर्ड देखने में कैसा लगता है। दोस्तों हमारा मदरबोर्ड बिल्कुल ओके कंडीशन में है और आप देख करके बता सकते हैं कि बहुत ही शानदार तरीके से बिल्ड हुई है या नहीं। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे एक सौ बीस एम एम का फ़ैन हमने लगा दिया, चार रैम आपको दिखाई दे रही होगी, दो सौ पचास जी बी की एस एस डी, और ये काफ़ी मतलब बेहतर अभी से ही दिखाई दे रहा है और काफ़ी वज़न में है। तकरीबन इसकी वज़न इस समय मेरे अनुमान से साढ़े चार किलो के आसपास इसकी वज़न होगी, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आज इस पूरे कंपोनेंट्स, मतलब जो पार्ट हमें तैयार किया हुआ है वो किस कैबिनेट में लगाने वाले हैं। कैबिनेट बगल में रखी हुई है, आप देख पा रहे होंगे। कैबिनेट बहुत ही शानदार है और काफ़ी मजबूत कैबिनेट है, काफ़ी हवादार है कैबिनेट। दोस्तों यहाँ पे तीन फ़ैन आप 120 एम एम की देख पा रहे होंगे, ऊपर भी दो फ़ैन आज हम लगाने वाले हैं, पीछे भी एक 120 एम एम की फुल आरजीबी फ़ैन लगी हुई है और सारे के सारे ये हाई आरपीएम फ़ैन है, बहुत ही शानदार। साइड में पूरा ट्रांसपेरेंट ग्लास लगा हुआ है, ये शीशा है।
ठीक है। इसे हम उतारेंगे, उतारने के बाद कंप्लीट अपना मदरबोर्ड इसमें इंस्टॉल करेंगे, फिट करेंगे। 650 वाट की सप्लाई लगाने वाले हैं, टू टी बी की हार्ड ड्राइव लगाएंगे। तो ये सारा कुछ कंप्लीट कर लेते हैं। कंप्लीट करने के बाद एक बार वापस आके दिखाते हैं कि PC पूरी कंप्लीट होने के बाद कैसी दिखाई दे रही है, क्योंकि अगर ये करता हुआ दिखाई देंगे तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। मेरे लिए एडिट करने में काफ़ी झंझट हो जाता है क्योंकि समय बड़ा कम रहता है और उम्मीद करता हूँ कि आपके पास भी समय कम रहता होगा, आप भी लंबा वीडियो देखना पसंद नहीं करते होंगे। चलिए पूरा इंस्टॉल करते हैं, वापस एक बार कैमरे पर फिर आके आपको बताते हैं। दोस्तों ये एक छः जी बी का ग्राफिक कार्ड है, बहुत ही पावरफुल ग्राफिक कार्ड, ये भी हम लगाने वाले हैं। चलिए इसे भी एक बार इंस्टॉल कर लेते हैं। पूरी कंप्लीट हो गई है इसकी वायरिंग वगैरह और सारा जो भी मटेरियल इसमें लगना है सारा हमने लगा लिया हुआ है। एक छः जी बी की ग्राफिक कार्ड लगी हुई है गीगाबाइट की, आप देख पा रहे होंगे। और बाकी का इंस्टॉलेशन जितना भी पार्ट लगा है सारा आपके सामने है। पीछे की साइड में हम आपको देख, बताते चले दोस्तों, तो यहाँ पे पूरी कंप्लीट वायरिंग हो गई है। 650 वाट की यहाँ पे सप्लाई लगी है, 80 प्लस ब्रोंज सर्टिफाइड सप्लाई है ये गीगाबाइट की, और एक 2 टेराबाइट का हार्ड ड्राइव लगा हुआ है डेटा स्टोरेज के लिए, ठीक है ना। तो ये मशीन हो चुकी है बिल्कुल कंप्लीट और सारे के सारे हमने कनेक्शन भी कर दिए हुए हैं। अब इसको लेके चलेंगे अपने मेन काउंटर पे, पूरी कंप्लीट मैनुअल बायो सेटिंग करेंगे और मैनुअल बायो सेटिंग करने के बाद विंडोज़ वगैरह डाल करके और बाकी जो भी उनको डेटा वगैरह चाहिए वो सारा इंस्टॉल करके परफॉर्मेंस चेक करके वापस एक बार हम कैमरे पे आएंगे और कैमरे पे आने के बाद इसकी पूरी कंप्लीट आरजीबी हम आपको दिखाएंगे। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दो फैन और भी लगा हुआ है यहाँ से, तो इसकी हम टेस्टिंग करवाएंगे कि ये देखने में कैसा लगता है। और पूरी कंप्लीट इसकी चेकिंग करवाने के बाद, इसकी जानकारी आपको देने के बाद भैया जी जिनका कि ये, अ, PC बन रहा है उनको वीडियो कॉल करेंगे, उनसे बात करेंगे, उनको वीडियो कॉल पे PC दिखाएंगे और दिखाने के बाद उनका रिएक्शन क्या है, वो कितने संतुष्ट हो पाए हैं मेरे काम से, ये पूरी जानकारी हम आप तक इसी वीडियो में पहुंचाएंगे। दोस्तों निशान जी की PC कंप्लीट है और जैसा कि मैं आप लोगों से बताया था कि PC कंप्लीट होने के बाद मैं एक बार कैमरे पे आ करके पूरी जानकारी दूंगा कि मशीन किस तरीके से रिजल्ट दे रही है। इस समय इसमें एक घंटे का रेंडर मात्र सात मिनट ले रहा है, ठीक है, फुल एचडी पे। ये मशीन की बिल्ड क्वालिटी है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, बिल्कुल साफ सुथरी मशीन है और बिल्कुल चमाचम, एक भी एक्स्ट्रा वायर आपको फालतू लटकता या झूलता हुआ नहीं दिखाई देगा। वायर सारे पीछे की साइड में है, बत्तीस जीबी रैम के साथ, छः जीबी ग्राफिक कार्ड के साथ ये मशीन बना हुआ है। मशीन की परफॉर्मेंस बहुत ही ज़बरदस्त है। चलिए बढ़ते हैं आगे और कुछ जानकारी हम आपको और दे देते हैं कि इस मशीन की जो आरजीबी है वो कैसी है। चलिए मशीन एक बार हम ऑन कर लेंगे और इस समय ये जो आप देख रहे हैं ये फुल कंप्लीट आरजीबी आपके सामने है इस मशीन की। फ्रंट में तीन फैन लगे हुए हैं, एक सौ बीस बीस एम एम के तीन फैन हैं, हवादार मशीन है, बहुत ही शानदार कूलिंग आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी। बाद बाकी दोस्तों यहाँ पे एक सौ बीस एम एम का बड़ा वाला फैन लगा हुआ है, ग्राफिक कार्ड के अंदर दो फैन कंपनी खुद ही देती है। बैक साइड में एक एक सौ बीस एम एम का फैन और है और नीचे की साइड से आप देखेंगे दोस्तों तो दो फैन यहाँ पे और लगा हुआ है, जो कि ऑटोमेटिक कलर वगैरह चेंज होता है और कस्टमाइज करके आप जिस तरीके से चाहें उस तरीके से इसके कलर को अपने मर्जी के मुताबिक सेट कर सकते हैं, जो कि हमने लगा रखा हुआ है। काफ़ी हवादार PC है और काफ़ी सुंदर PC है, परफॉर्मेंस काफ़ी बेस्ट है। जैसा कि मैं आप लोगों को बता दिया, टाइमलाइन बिल्कुल स्मूथ चल रही है। रेंडर की टाइमिंग मैंने आपको बता दिया, एक घंटे का रेंडर मात्र सात मिनट, मतलब बीस तीस सेकंड कम ही लग रहा है, लेकिन मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा बताया है कि भाई कम से कम मतलब एक्स्ट्रा ही लेकर के चलना चाहिए, बहुत मिनिमम नहीं बताना चाहिए, क्योंकि मैं बता दूं कि भैया छः मिनट लग रहा है और निकल जाए छः मिनट बीस सेकंड में, फिर आप कहेंगे सर आपने छः मिनट बोला था, अभी छः मिनट बीस सेकंड लग रहे हैं। तो मैं हमेशा एक डेढ़ मिनट एक मिनट एक्स्ट्रा ही बताता हूँ। फिलहाल बढ़ेंगे आगे और जिन भैया का मशीन है निशांत जी, उनको वीडियो कॉल करेंगे, उनसे बात करेंगे और ये मशीन उनको दिखा करके एक बार उनसे क्या बातचीत होती है, कहाँ के रहने वाले हैं, क्या नाम है, वो पूरी जानकारी एक बार हम उनसे बात करके आपको ऑन कैमरा उपलब्ध करवाते हैं। दोस्तों ये भैया जी का नंबर है, निशांत जी का, ये एड्रेस वगैरह आप देख पा रहे होंगे, इनको हम वीडियो कॉल कर लेंगे। घंटी जा रही है। नमस्कार सर,
हाँ जी।
क्या हाल चाल?
नमस्कार नमस्कार।
क्या हाल चाल?
बढ़िया बढ़िया बढ़िया।
अच्छा, कह रहा हूँ सर आपको मैं PC दिखाने के लिए लाइन पे आया हूँ, आज आपकी पार्सल निकलने वाली है, तो मैं कहा कि भाई आपको मैं PC दिखा दूँ।
हाँ हाँ।
जी एक मिनट,
जी।
बैक कैमरा चालू कर रहा हूँ मैं, आपको PC दिखा दे रहा हूँ।
क्यों दिखा देता हूँ आपको।
हाँ भाई देखिए, अपने तकदीर में कहाँ है घूमना भाई साहब, इतनी व्यस्तता रहती है <laughs> क्या बताएं। सर जी बैक कैमरा चालू कर रहा हूँ, PC देख लीजिए आप।
जी, जी। अरे वाह!
बहुत ही शानदार बनी है PC भाई साहब, इतनी गजब की रिजल्ट, और मैं क्या बताऊं क्या क्या इसकी स्पीड है, पूरी शानदार। अपने तरफ से जितना बेस्ट हो सके उतना बेस्ट मैंने देने का प्रयास किया है। पूरी आरजीबी फैन उन लगा करके और पूरा टकाटक। रेंडर की स्पीड बहुत तगड़ी, एक घंटे का रेंडर मात्र सात मिनट, सेवन मिनट ओनली।
वाह!
बहुत जबरदस्त मदरबोर्ड है, बहुत तगड़ी मदरबोर्ड है, फुल साइज की मदरबोर्ड है, पूरी नीचे तक सर।
अरे वाह!
बहुत एडवांस लेवल का ये मदरबोर्ड है और बहुत ही एडवांस आपकी मशीन है। मैंने फोटो भी भेजी थी आपको, देखा होगा आपने।
हाँ हाँ, बहुत ही सुंदर।
हाँ चलिए सर, थोड़ा सा कुछ जानकारी मुझे दे दीजिए, क्योंकि वीडियो शूट हो रही है यूट्यूब के लिए, तो बहुत सारे दर्शक इस समय आपको देख रहे हैं हजारों की संख्या में। बहुत सारे ऐसे बंधु होंगे जो नैनीताल से भी आपको देख रहे होंगे इस समय।
जी जी।
जानकारी ये चाहिए भैया जी कि आपका नाम क्या है, आप कौन हैं और कहाँ के रहने वाले हैं, अपना कंप्लीट एड्रेस आप खुद एक बार बताइए।
मेरा नाम निशांत सिंघानी है, मैं नैनीताल का रहने वाला हूँ और मैं एक फ़िल्म मेकर हूँ, एड फ़िल्म मेकर, एड्स बना।
अच्छा, जी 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 जी, बहुत अच्छी बात है, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और कैसे जानकारी मिला आपको मेरे बारे में, किसी ने बताया या डायरेक्ट यूट्यूब से?
उससे आप एक दिन अचानक से रिकमेंडेशन पे आए, फिर मैंने आपकी दो तीन वीडियोस देखी, मुझे बहुत अच्छी लगी।
जी।
फिर मैंने कहा आप फर्क किया जाए।
अच्छा अच्छा, मतलब आपको लगा देख करके वीडियो कि भाई आदमी ईमानदार हैं और ईमानदारी से काम करते हैं। जी, वैसे तो आपके जो एडवांस पेमेंट आए हुए हैं वो मैंने वीडियो के, के स्टार्टिंग में ही शुरू में दिखा दिया हुआ है स्क्रीनशॉट, लेकिन एक बार निशांत जी आप बताइए कि आपने मुझे कितना पैसे एडवांस दे रखे हुए हैं।
भी आपको चालीस हजार एडवांस दिया हुआ है।
जी बिल्कुल, चालीस हज़ार रुपये आपके एडवांस है, मैंने स्क्रीनशॉट दिखाया भी है और पूरी जानकारी मैंने दे रखी हुई है कि किनका PC बन रहा है, वो कौन है, कहाँ के रहने वाले हैं। लेकिन यह है कि आप सारे वीडियो में देखते होंगे जिनका मशीन बनता है उनको वीडियो कॉल करके उनको दिखा के ही मशीन भेजते हैं, ताकि भाई सामने वाला पैसा लगा रहा है वो संतुष्ट होकर के मशीन मंगवाए।
हाँ हाँ बिल्कुल।
जी जी जी, चलिए बहुत अच्छी बात है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, क्योंकि आप भी व्यस्त हैं, बाहर हैं। आ, मैं थोड़ा सा इसलिए वीडियो कॉल किया आपको कि भाई आज आपकी PC हम निकाल दें, क्योंकि फिर कई सारे ओवरलोड काम रहते हैं, ये हटेगा फिर दूसरा काम चढ़ाएंगे इसको लेकर के। चलिए ठीक है भैया जी, आ, आधे पौन घंटे में इसकी कंप्लीट पैकिंग करके वापस मैं इसकी एक बार फ़ोटो भेज देता हूँ, आपको एड्रेस आपकी दिखा देता हूँ, और एड्रेस दिखा करके आप डन कर देंगे कि हाँ सर एड्रेस ओके है, तो मैं पार्सल यहाँ से निकाल देता हूँ, आज ही निकल जाएगी पार्सल आपकी।
बिल्कुल बना दीजिएगा। बिल्कुल मैंने आपको डिटेल जी जी
जी जी जी बिल्कुल, हाँ मिला है, थोड़ी आवाज़ आपकी कट रही है, मैं अभी आपकी बाकी का जो पेमेंट है हिसाब बना करके व्हाट्सएप पे भेज दे रहा हूँ भैया जी, ठीक है?
बिल्कुल, thank you, thank you,
okay sir, okay, बिल्कुल बिल्कुल सर, welcome sir, नमस्कार।
thank you, नमस्कार।
दोस्तों निशांत जी को हमने फ़ोन लगाया वीडियो कॉल, और उनसे जो बात हुई, नेटवर्क की थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, कुछ बातें कट रही थी, लेकिन फिर भी आपके समझ में आ गया होगा कि वो क्या कहना चाह रहे हैं या हम उनसे क्या पूछ रहे हैं। बताना यह है दोस्तों कि मेरे काम से काफ़ी संतुष्ट हैं और मशीन की स्पीड काफ़ी बेहतर है, और मैं पहले फ़ोटो उनको भेजा था ताकि उनको तसल्ली हो जाए कि क्या पैसा मतलब लगा है तो क्या बनाया है उन्होंने, बढ़िया बना है, बढ़िया नहीं बना है, सुंदर है या नहीं सुंदर है, दूसरे का करते थे बढ़िया, पता नहीं मेरा किया है कि नहीं किया। भाई देखिए पैसा लगा है उनको तो संतुष्ट करना मेरा कर्तव्य बनता है। अब बढ़ेंगे आगे और बताएंगे दोस्तों कि 2023 का मेरा कंप्लीट डेटा लॉन्च है video editing का। अगर आप मंगवाना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन मंगवा सकते हैं पार्सल से, या आकर के लेके जाना चाहते हैं, आसपास के हैं तो आकर के लेके जा सकते हैं। और कंप्लीट इस तरीके का अगर मशीन आप बनवाना चाहते हैं तो मशीन बनवा करके पार्सल से भी मंगवा सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं आकर के लेके जाएंगे सर के पास से, तो मोस्ट welcome है आपका, आइए बनवा करके सामने मशीन लेके जाइए। मुझे भी अच्छा लगता है जब लैब पे लोग आते हैं तो मिलने में थोड़ा सा आनंद आता है। लेकिन क्योंकि अब ये नैनीताल के हैं, मैं गोरखपुर से हूँ, तो डिस्टेंस काफ़ी लंबी है, आने जाने में उनका बहुत ज़्यादा पैसा किराया लग जाएगा। तो उन्होंने कहा कि सर आप बना करके भेज दीजिए, आप तो भेज ही देते हैं, मैं पार्सल से यहाँ से रिसीव कर लूँगा। मैंने कहा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, भेज देंगे, भेजने में क्या दिक्कत है, सबका भेजते हैं, आपका भी भेज देंगे। तो ये जानकारी देनी ज़रूरी थी, इसलिए मैंने आपको बताना ज़रूरी समझा। और इस मशीन की कॉस्ट क्या है एक बार मैं अभी क्लियर करके काउंट करके मैं आपको बता दूंगा। ये मशीन तकरीबन चली गई है सर एक लाख रुपए से ऊपर, मैं जोड़ करके बता दूंगा, या अगर आपको जानकारी चाहिए तो व्हाट्सएप पे मैसेज करके मेरे से जानकारी ले लीजिएगा। फिलहाल इस मशीन को कंप्लीट पैक करते हैं। पैक करने के बाद बबल वाली पन्नी में लपेट करके पूरी सेफ्टी के साथ इस मशीन को भेजेंगे। तो चलिए पहले पैकिंग कर लेते हैं। दोस्तों मशीन हमने इसके अंदर डाल दिया हुआ है, अब इसमें डालेंगे हम पावर केबल। दोस्तों ये इनका पावर केबल है जो कि हमने डाल दिया हुआ है। टेप हमने कर दिया और पावर केबल हमने डाल दी, बाकी इसके साथ और कोई सामान नहीं है, ठीक है ना। और इसको पूरा कंप्लीट हम बबल्स वाली पन्नी में एक बार लपेट लेते हैं और सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि आपको भी दिखाना रहता है कि मशीन जो हम बना करके भेजते हैं वो कितना सेफ है, क्योंकि मशीन नैनीताल जानी है तो एक बार पूरा कंप्लीट इसकी बबल्स वाली पन्नी में डाल करके पैकिंग करवा करके बिल्कुल ओके कंडीशन में मशीन को लेकर के आते हैं। फिर वापस एक बार हम आपको दिखाते हैं कि ये कितना सेफ है। और आप भी, आप में से बहुत ऐसे लोग हैं जो ये सोचते हैं कि सर बहुत दिनों से हम सोच रहे हैं कि एक मशीन आपसे बनवाए, लेकिन हमको डर लगता है कि पता नहीं आप पार्सल से भेजेंगे कहीं ख़राब हो जाए, रास्ते में कहीं गिर गिरा जाए, पटक जाए, टूट जाए। ऐसा बिल्कुल नहीं है। पैकिंग तकरीबन चार इंच मोटी पैकिंग रहती है, चारों तरफ से बबल्स वाली पन्नी लगा के बहुत ही शानदार तीन से चार लेयर में इसको पैक किया जाता है। तो एक बार पूरा कंप्लीट पैकिंग करके हम आपको दिखाते हैं कि ये कितना सेफ है। दोस्तों निशांत जी की PC कंप्लीट पैक मैंने कर दिया हुआ है और पैक करने के बाद ये इनका ऊपर देख पा रहे होंगे ये कंप्लीट एड्रेस है, जिस एड्रेस पे ये PC जाना है, और नीचे वाला मेरा एड्रेस है। पैकिंग कुछ इस तरीके से है और पैकिंग की साइज़ आप देख करके खुद भी इस बात का अनुमान लगा सकते हैं कि कितना बबल्स वाला पन्नी इसमें लपेटा गया। तकरीबन 60 से 70 मीटर इतनी मोटी लेयर है चारों साइड से, और तीन बार भी इसको पैक किया गया है, तीन बार जो है कि इस पर लेयर चढ़ाया गया है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे एक लेयर अंदर दिख रहा होगा, ये हॉरिजॉन्टल में एक लेयर अंदर है, ठीक है ना, उसके ऊपर फिर एक लेयर है, उसके नीचे भी एक लेयर, तो टोटल ये तीन लेयर में पैक है। और PC बिल्कुल फुटबॉल की तरह कोई उठा के फेंक भी दे तो इस PC का कुछ भी होना नहीं है और पूरी सुरक्षित है, कहीं से कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इस PC को अब हम लेके चलेंगे पार्सल ऑफिस पे, कुरियर ऑफिस पे, वहाँ से इसको पार्सल लगवाएंगे DTDC या ब्लू डॉट, जिस भी पार्सल से लगेगी। तो पार्सल की जो पर्ची है इस वीडियो के लास्ट में हम आपको दिखा देंगे, ताकि आप खुद भी जा करके अगर आपके मन में किसी भी तरीके का कोई संदेह है कि नहीं पता नहीं सर जी पैकेट तो दिखा रहे पर पैकेट में पता नहीं पार्सल लगाएंगे नहीं लगाएंगे, क्या है क्या नहीं है, होता है दिमाग में भाई, तमाम तरीके के कीड़े चलते हैं दिमाग में। तो बताना यह है कि इसको पार्सल लगाएंगे और पार्सल लगाने के बाद पार्सल की जो पर्ची कटती है वो पर्ची इसी वीडियो के लास्ट में हम आपको दिखा देंगे, ताकि आप खुद भी गूगल पे जा करके सर्च कर सकते हैं ट्रैकिंग आईडी डाल करके कि इस पार्सल को कब लगाया गया है, कहाँ से लगाया गया है और कहाँ के लिए लगाया गया है और ये PC पहुंच गया है या नहीं। अगर ये वीडियो आप तत्काल देख रहे हैं तो ये PC आपको रास्ते में मिल जाएगा, या फिर ये वीडियो अगर आप लेट देख रहे हैं तो ये आपको PC वहाँ पे पहुँच चुका होगा, पहुँचने का आपको वहाँ पे आपको जानकारी मिल जाएगी, वहाँ पे अपडेट में डिलीवर दिखाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। अगर आप भी PC बनवाना चाहते हैं तो कॉल करके मुझसे बात कर सकते हैं। मेरा नंबर आपको हमेशा डिस्प्ले के नीचे दिखाई दे रहा होगा चलता हुआ, उस पर व्हाट्सअप भी है और कॉल भी है। बाद बाकी इसके अलावा भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। और 2023 का अगर नया डेटा आप मंगवाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे आप डेमो के लिए मैसेज कर सकते हैं, आपको डेमो देखने के लिए मिल जाएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी लोगों को प्यार भरा नमस्कार। जय हिंद दोस्तों।